आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी फटाफट बनने वाले til ke Laddu, जिसमें हमें कोई झंझट नहीं, कोई टाइम नहीं लगना है, हमें कोई चाशनी नहीं पकाना है। इसे मिक्सी में हम बनाएंगे और ये सुपर सॉफ्ट बनते हैं और इसे खाने में बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है और ये आपके हेल्थ के लिए भी बहुत बढ़िया है। तो Makar sankranti और लोहड़ी में तो चलिए बनाते हैं हम अपने til ke Laddu. So hello friends, welcome back Anulekha kitchen recipe. नए हैं तो चैनल पर ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलते चलते हैं हम अपनी रेसिपी की ओर। यहाँ पर मैंने लिया है तिल, लगभग मैंने आधा केजी तिल लिया है और अब मैं इसे अच्छे से भूंज लूँगी। ये देखिए लगभग आधा केजी मैंने यहाँ तिल लिया है। इस तिल को मैंने धो लिया है अच्छे से, धोकर इसे थोड़ा सा मैंने सुखा लिया है और इसे आप, ये थोड़ा सा देसी तिल है दोस्तों, ये बिल्कुल वाइट नहीं है। ये देसी तिल में और भी ज़्यादा टेस्टी होता है और ये जो हल्के से ब्लैक ही भी होते हैं, इसमें ब्लैक भी होता है और हल्का ये ब्राउनिश होता है, माने ये बाज़ार वाला पॉलिश वाला नहीं होता है। तो ये देखिए बढ़िया सा अब ये तिल भुजने लगा है और ये बहुत अच्छे से आपको गैस की जो फ्लेम है उसे मीडियम में रखिएगा और फटाफट इसे हम भूज लेंगे। अब ये इसके भूजने के जो पहचान है ना, तिल पटकने लगता है और खुशबू बहुत बढ़िया सी आने लगती है। तो ये बढ़िया सा मेरा तिल हो गया है। अब मैं इसे निकालूंगी एक बर्तन पर और इसे हम करने रख देंगे ठंडा। पहले हम रखेंगे इसे ठंडा करने और जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे मिक्सर में पीस, पीस लेंगे। हमें रफली इसे पीसना है, ज़्यादा हमें इसे बिल्कुल भी बारीक सा नहीं बनाना है, रफली हम इसे ग्राइंड करेंगे। ये, ये देखिए इसे हमें इतना रफली करना है। ये देखिए कि हल्का हल्का सा तिल बच जाए और हल्का हल्का सा इसका, अम, पिस जाए, ताकि इसमें से जो, अ, हमारे ऑयल होते हैं ना शीशम के, वो बाहर आ जाए, ताकि लड्डू बनने में यह बहुत इजी रहे। तो अब मैं इसे निकालूंगी एक बर्तन पे। ये देखिए इसमें ऑलरेडी थोड़ा बहुत ऑ-, ऑयल रहता है, तो ये ऑलरेडी इसमें से हम ऑयल निकालते हैं, आपको पता है, तो ऑयल, ऑयल तो इसमें से रहता ही है, तो ये थोड़ा सा चिपक जाता है, इसलिए हमें इसे रफली ही पीसना है। ये देखिए अब इसी मिक्सर में मैं पीस लूँगी गुड़ को। तो गुड़ लेंगे। अब आधा केजी जो मेरा तिल है तो मैंने यहाँ पर वन फोर्थ, अ, केजी लिया है तिल, मीन्स पाव भर, आधा पाव लिया है, बहुत ही कम। मीठा आपको जितना अच्छा लगे आप उसी के अकॉर्डिंग गुड़ को रखिएगा। अब गुड़ को बिल्कुल बारीक काट लीजिएगा, बड़ा बड़ा मत रखिएगा। और इसे हम पीस लेंगे। ये पीस के रेडी हो चुका है। तो अब मैं इसे मिक्स कर दूंगी तिल वाले बर्तन पे। और ये थोड़ा सा जो बचा है इसमें लग गया है जो मिक्सर में, उसे मैं थोड़ा सा तिल डाल के ग्राइंड कर लूँगी। जो तिल है हल्का सा तिल डाल के आप इसे एक बार ग्राइंड कर लीजिएगा तो ये पूरा ईज़िली निकल जाएगा। ये देखिए, तो अब ये देखिए ग्राइंड हो गया। अब ये देखिए ईज़िली पूरे गुड़ निकल जाएंगे। ये देखिए बढ़िया सा एक आ गया है।
बहुत ही बढ़िया, ये देखिए पूरे निकल गए हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी हमारे इलायची पाउडर। तो इलायची पाउडर आप गुड़ के साथ भी पीस सकते हैं, अदरवाइज़ आप इलायची पाउडर ले लीजिए और इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब मैं इसमें ऐड कर दी हूँ दो टीस्पून हमारे घी। मैंने देसी घी लिया है, इसे मेल्ट कर लिया है। इससे बहुत बढ़िया सा स्वाद आता है। जो तिल का लड्डू है ना, बहुत बढ़िया स्वाद देता है, तो घी को बिल्कुल मिस मत करिएगा। हाँ, अगर आपको कुछ प्रॉब्लम है, ज़्यादा घी वगैरह नहीं खाना है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और हम इसे अब कर लेंगे हाथों से मिक्स। ये बढ़िया सा हम इसे कर लेंगे हाथों से मिक्स। ये देखिए पूरी तरह एक सा इक्वली इसमें मिक्स हो गया है। अब हम बना देंगे इसके लड्डू। तो फटाफट मैं बना दूंगी इसके लड्डू। ये देखिए क्या इजीली और सॉफ्टी लड्डू हमारे बनते जा रहे हैं। दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अदर वीडियो अपनी ले दे दी है और प्लेलिस्ट भी है उसमें, वहाँ जाके मेरी बहुत सारी वीडियोस आप देख सकते हैं। और अगर वीडियो बहुत अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट्स करके मत लिखना मत भूलिएगा कि ये लड्डू कितने टेस्टी और इजी वे में बन चुके हैं। और मैं निकालूंगी इसे अब एक बर्तन पे। ये देखिए तो बढ़िया से मेरे लड्डू बनके तैयार हैं और बहुत इजी तरीके से बिना किसी झंझट के। तो चलते हैं दोस्तों।